हुए अपने बात करेंगे यहाँ पर English Grammar के कुछ इम्पोर्टेंट कंसेप्ट की। देखिए English Grammar दोस्तों जितनी हम मुश्किल समझते हैं उतनी मुश्किल है नहीं। English Grammar से संबंधित जो मेन कंसेप्ट हैं वहाँ पर मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा। एक तो आपको English Grammar में कुछ जोड़े हैं, उन जोड़ों का ध्यान रखना है, कुछ पेयर्स हैं, इन पेयर्स को आप ध्यान में रखें, माइंड में रखें। ये जोड़े क्या हैं? जैसे ये जोड़े <clears throat> हम बात करें तो जोड़ा एक तो ये है कि <clears throat> no sooner, no sooner जो है, नो सूनर के साथ जोड़ा बनता है then का। एग्जाम में नो सूनर से रिलेटेड प्रश्न आए तो जोड़े की बात हो तो नो सूनर के साथ जोड़ा कौन बनाता है? Then. और अक्सर एग्जाम में इससे रिलेटेड ये टी एच ई एन then लिखता है तो समझना गलत है, और अगर W H E N when लिखता है तो ये गलत है, और कई बार खाली कोमा भी आ जाता है, ये भी गलत है। ये गलत होगा, सही जोड़ा किसके साथ होगा? टी एच ए एन के साथ। इसी तरह जो हार्डली स्केसली है, हार्डली या स्केसली, हार्डली स्केसली के साथ जो जोड़ा बनता है वो किसका होता है? वो वेन होता है, डब्ल्यू एच ई एन। ये तो है करेक्ट, लेकिन रॉन्ग क्या है? रॉन्ग ये है कि इसके साथ then दे देगा, इसके साथ T H E N then दे देगा, या इसके साथ कोमा दे देगा, तो ये सब गलत है, ये सब गलत है। इसके साथ करेक्ट जोड़ा बनता है वेन का, जबकि नो सूनर के साथ then का। इसी तरह not only, not only के साथ जोड़ा बनता है किसका? बट आल्सो का। Not only के साथ जोड़ा बनता है बट आल्सो का, यही करेक्ट है। इसके साथ कुछ और दे दिया तो गलत है। ये जोड़ा आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा बोथ के साथ जोड़ा कौन बनाता है? बोथ के साथ जोड़ा बनाता है एंड, और <clears throat> अक्सर इसमें यहाँ पर क्या दे देता है? एज वेल एज ये दे देता है, या कभी-कभी और लिख देता है। ये और भी गलत है, एज वेल एज भी गलत है। किसके साथ? बोथ के साथ। प्रश्न ऐसे पूछा जाता है कि both Ram as well as Shyam, तो ये एज वेल एज नहीं आ सकता। इसी तरह बोथ राम और श्याम ऐसे क्वेश्चन देता है तो आपको समझना है कि ऐसा नहीं होगा, ये गलत होगा। बोथ के साथ जोड़ा बनाता है एंड। इसी तरह पांचवा जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि आइदर के साथ जोड़ा बनाता है कौन? और, और नाइदर के साथ जोड़ा कौन बनाता है? नाइदर के साथ जोड़ा बनाता है नोर। आइदर के साथ और, नाइदर के साथ नोर। इसी के तरह एज और एज भी होता है, और इसी तरह सो और एज भी होता है।
इसी तरह नौवें नंबर पर ऑल दो, ऑल दो, ऑल दो के साथ जोड़ा कौन बनाता है? या तो कोमा या फिर येट जोड़ा बनाता है। इसके अलावा जब एग्जाम में इससे प्रश्न पूछता है ना, तो इसके साथ बट they देता है, समझना बट गलत है। याद रखना कि बट ऑल दो के साथ हमेशा गलत होगा। तो याद क्या रखना है कि नो सुनर के साथ जोड़ा ये बनाता है T H N, T H E N नहीं बनाता, डब्ल्यू एच ई एन नहीं बनाता, कोमा नहीं बनाता। इसी तरह हार्डली स्केसली के साथ जोड़ा कौन बनाता है? When, T H N then नहीं बनाता, टी एच ई एन then नहीं बनाता, कोमा नहीं बनाता। नॉट ओनली के साथ जोड़ा कौन बनाता है? बट आल्सो, कुछ और नहीं बना सकता। बोथ के साथ एंड, एग्जाम में क्या पूछता है? एज वेल एज दे देता है और दे देता है, तो ये गलत है। और आइदर के साथ और, नाइदर के साथ नोर, एज एज और सो एज, ऑल दो के साथ येट। और एक इस तरह का क्वेश्चन भी होता है कि टू टू, टू टू होता है और सो that होता है, टू टू होता है और सो that. तो यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, टू के साथ कुछ और लगा देगा और सो के साथ कुछ और लगा देगा। जैसे he is too weak to walk, ऐसे प्रश्न पूछा जाए, he is so weak that he can not walk, इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है। याद रखना टू टू होता है, सो that होता है। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको माइंड में रखनी है, इनसे डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे कोई सा भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो। ये जोड़ों से रिलेटेड क्वेश्चन याद रखने हैं, जोड़े गलत करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो क्या बच्चों याद क्या रखना है? नो सुनर के साथ देन, ये वाला देन नहीं, ये वाला वेन नहीं, कोमा नहीं। और हार्डली स्केसली के साथ वेन, ये वाला देन नहीं, ये वाला देन नहीं, कोमा नहीं। नॉट ओनली के साथ बट आल्सो और कुछ नहीं। बोथ के साथ एंड, एज वेल एज या और नहीं। आइदर के साथ और आता है और कुछ नहीं, और नाइदर के साथ नोर आता है और कुछ नहीं। और एज एज और सो एज और ऑल दो के साथ या तो कोमा आएगा या क्या आ जाएगा येट, लेकिन एग्जाम में बट देकर इससे प्रश्न पूछता है जो कि गलत होता है। और टू टू होता है, सो that होता है। तो सबसे पहली बात तो ये कॉन्सेप्ट आपको माइंड में रखना है, ध्यान से क्लास को सुनना है, सारे कॉन्सेप्ट आपके माइंड के क्लियर होने चाहिए। English Grammar से संबंधित कोई भी समस्या आपके माइंड में नहीं रहनी चाहिए। सबसे पहले तो <clears throat> आपको जो है ना माइंड में इंग्लिश के प्रति भय को निकालना है, क्योंकि कोई भी युद्ध और कोई भी लड़ाई है ना बिना स्ट्रेटेजी के नहीं जीती जा सकती। और अगर आपके मन मस्तिष्क में भय होगा उस चीज़ के प्रति तो भी आप उस लड़ाई को नहीं जीत सकते। भय नहीं होना चाहिए, इंग्लिश का भय आपके माइंड में बिल्कुल भी नहीं होना। बहुत ही आसान है, कुछ कॉन्सेप्ट आपको सुनने हैं, आपने तैयारी कैसी भी की है, बस आप इस पूरी क्लास को ध्यान से देखेंगे, अच्छे से नोट्स बनाएंगे, फिर इसको देखकर या सिर्फ सुन भी लेंगे खाली और मेन मेन चीज़ों को याद करेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छी साबित होने वाली है दोस्तों ये क्लास। तो चलिए ये जोड़े याद रखने के बाद आपको कुछ क्वेश्चंस में बताऊंगा कि किस तरह के क्वेश्चन अपने को ध्यान में रखने हैं। चलिए देखिए, मान लो कि हम कुछ क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं, यहाँ पर हम कुछ क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। मान लो कि ये क्वेश्चन है, जिन जोड़ों की मैंने बात की है उन्हीं के ऊपर मैं कुछ क्वेश्चन लिख रहा हूँ। जैसे हमने ये लिखा कि no sooner, no sooner did he join this class, this class when I thanked him, when I thanked him, और ये नो एरर। मान लो ये क्वेश्चन है और ये इस सेंटेंस का पहला पार्ट है, ये इस सेंटेंस का सेकंड पार्ट है, ये इस सेंटेंस का थर्ड पार्ट है और ये डी। पहले कुछ क्वेश्चन लिख लेते हैं अपने, <clears throat> बाद में अपने बात करेंगे आंसर की। तो ये पहला और क्वेश्चन नंबर दूसरा। दूसरा क्वेश्चन है कि hardly, hardly had he plucked, hardly had he plucked flowers then the gardener, then the gardener scolded him, scolded him. और मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं बच्चों एन ई, इस एन ई से आप समझ जाना नो एरर। तो ये सेंटेंस का ए पार्ट, ये सेंटेंस का बी पार्ट, ये सेंटेंस का सी पार्ट और ये डी। इसी तरह मान लो क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि not only, not only John but also, but also his friends, his friends are playing a game, playing a game, और ये नो एरर। ये इसका ए पार्ट, ये इसका बी पार्ट, ये है इसका सी पार्ट और ये डी पार्ट। इसी तरह question number four, question number four है कि neither she nor एक second, neither she no, neither she और his sons are lazy और नो एरर। ये इसका ए पार्ट, ये इसका बी पार्ट, ये सी और ये D. Question number five, either, either you nor your friends are playing, playing well, ये और नो एरर। अब ये इसका ए पार्ट, ये इसका बी पार्ट, ये सी और ये डी। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर किस सेंटेंस में क्या एरर है उसकी अपने बात करें तो मैंने यहाँ पर आपको कुछ जोड़े बताए कि नो सूनर के साथ कौन जोड़ा बनाता है, not only but not only के साथ कौन जोड़ा बनाता है, आइदर और नाइदर नोर के साथ कौन जोड़ा बनाता है, इन्हीं जोड़ों के ऊपर क्वेश्चन है। तो देखो नो सूनर यहाँ पर दे रखा है तो नो सूनर के साथ जोड़ा कौन बनाता है, then, लेकिन यहाँ पर क्या दे दिया, वेन। तो हमें पता है कि यहाँ जोड़ा किसका है, then का, लेकिन इसने दे दिया है वेन। तो ये सी पार्ट में ऐसी गलती है और जिस पार्ट में गलती है वही हमारा आंसर है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, सी होगा। इसी तरह hardly had he plucked flowers then the gardener scolded him. अब हमें पता हार्डली के साथ जोड़ा कौन बनाता है, हार्डली के साथ जोड़ा बनाता है वेन, तो इसने यहाँ पर लिखा है then, तो यहाँ पर ये then मिस्टेक है, यहाँ पर वेन आना चाहिए। इसी तरह नॉट ओनली के साथ जोड़ा बनाता है बट आल्सो, तो यहाँ पर बट आल्सो बन रहा है। फिलहाल मैं सिर्फ जोड़े की बात कर रहा हूँ, और क्या रूल है वो आगे बात करूंगा, फिलहाल मैं यहाँ पर सिर्फ जोड़ों की बात कर रहा हूँ। तो नॉट ओनली के साथ आता है बट आल्सो, तो ये बात करेक्ट है, इस सेंटेंस में कहीं भी कोई एरर नहीं है। <coughs> फिर हम यहाँ पर देखें नाइदर के साथ जोड़ा बनाता है नोर, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा हुआ है और, तो ये गलती है, और ये गलती कहाँ है, बी पार्ट में, जहाँ गलती है वही हमारा आंसर है। इसी तरह आइदर के साथ जोड़ा कौन बनाता है और, लेकिन यहाँ पर लिखा है नोर, तो दोस्तों ये भी यहाँ पर मिस्टेक है, ये भी यहाँ पर गलती है, तो इस गलती का अपने को ध्यान रखना है। तो यहाँ पर तो बात हुई है जोड़ों की, ऐसी as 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 so as या फिर टू टू सो that या फिर ऑल दो, ऑल दो वाला एक एग्जांपल अपन देख लेते हैं। यहाँ पर ऑल दो से संबंधित कैसा प्रश्न पूछा जाता है, जैसे ये मान लो क्वेश्चन होता कि ऑल दो, Although you are, although you are a good boy, although you are a good boy but you are lazy, लेकिन तुम लेजी हो, यद्यपि तुम अच्छे लड़के हो परंतु तुम लेजी हो। मान लो ये क्वेश्चन है, ये इसका ए पार्ट हो गया, ये इसका बी पार्ट हो गया, ये सी हो गया और ये डी। तो दोस्तों आपको पता है कि यहाँ पर इसके साथ ऑल्दो के साथ जोड़ा कौन बनाता है? ऑल्दो के साथ जोड़ा बट नहीं बनाता, ऑल्दो के साथ जोड़ा बनाता है येट बनाता है। तो यहाँ पर ऑल्दो के साथ जोड़ा बट बना रहा था, इसलिए यहाँ पर ये गलती है। <coughs> तो डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, ये जोड़े आपको याद रखने हैं। यहाँ पर जोड़ों से संबंधित प्रश्न जो पूछा जाएगा ना, तो वहां पर इस तरह की एरर आपसे पूछी जा सकती है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। अब देखिए इन्हीं की बात हम यहाँ पर करें तो नॉट ओनली, जो नॉट ओनली से प्रश्न पूछेगा तो वहां पर नॉट ओनली और बट आल्सो, नॉट ओनली और बट आल्सो से अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो वहां पर किस टाइप की जो है मिस्टेक हो सकती है और किस टाइप की मिस्टेक हो सकती है, किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हमें क्या याद रखना है नॉट ओनली बट आल्सो का। क्योंकि कोई भी एग्जाम होता है वहां पर जो मेन मुद्दा है ना वो समय का है, टाइम का है, टाइम कैसे बचाया जाए। तो अगर अपने को रूल्स पता है, अपने को कॉन्सेप्ट पता है, अपने को पता है कि एरर कहाँ हो सकती है, अपने को पता है कि इसका आंसर क्या हो सकता है, तो वहाँ पर समय निश्चित रूप से बचता है। तो समय बचाने के लिए आपको नॉट ओनली बट आल्सो की कुछ बातें याद रखनी है। एक बात तो ये कि नॉट ओनली के साथ जोड़ा बनता है बट आल्सो का। दूसरी बात कि इसके तीन रूल हैं। कितने रूल हैं इसके? इसके तीन रूल हैं। ये तीन रूल्स अपने को याद रखने हैं। और कौन-कौन से तीन रूल हैं? रूल नंबर एक ये है कि अगर किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट है पहले और इस सेंटेंस में नॉट ओनली दे रखा है और सेंटेंस में आगे जाके बट आल्सो दे रखा है, तो ऐसे सेंटेंस में आपको करना क्या है? ऐसे सेंटेंस में आपको ये करना है कि सीधा जाकर इसको अंडरलाइन कर लो। इसको अंडरलाइन करने के बाद देखो कि यहां पर क्या दे रखा है, क्या यहां पर कोई आर्टिकल है? अगर यहां पर कोई आर्टिकल है तो यहां पर भी डेफिनेटली यही आर्टिकल होना चाहिए, मतलब कोई भी आर्टिकल होना चाहिए। अगर उधर आर्टिकल है तो इधर भी आर्टिकल होना चाहिए। <coughs> और अगर इधर Noun है तो इधर भी Noun होनी चाहिए।
और अगर इधर वर्ब है तो इधर भी वर्ब होनी चाहिए, और अगर इधर प्रीपोजिशन है, अगर इधर प्रीपोजिशन है तो यहाँ पर भी होना चाहिए। बस आपको बेस किसको बनाना है, आपको बेस बनाना है बट आल्सो को। जो चीज बट आल्सो के बाद है वही नॉट ओनली के बाद होनी चाहिए। ऐसा नहीं होगा तो सेंटेंस में मिस्टेक मानी जाएगी। मैं एक एक एग्जाम्पल से आपको ये बात समझा देता हूँ। मान लो कि हमारे पास सेंटेंस है कि he has, he has not only, not only a car, a car, he has not only a car but also, but also has a bike. उसके पास ना केवल एक कार है बल्कि एक बाइक भी है। और मान लो ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है, और ये सेंटेंस का सी पार्ट है, और ये सेंटेंस का डी पार्ट है। <coughs> अब यहाँ पर he has not only a car but also has a bike. अब हमने देखा कि यहाँ पर सेंटेंस में क्या है, बट आल्सो को हमने अंडरलाइन किया। बट आल्सो के बाद क्या है, हमने देखा हैज, हैज तो एक वर्ब है, तो नॉट ओनली के बाद भी वर्ब होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो नॉट ओनली के बाद आर्टिकल दे रखा है, तो ये गलत है। नॉट ओनली के बाद आर्टिकल नहीं चल सकता क्योंकि बट आल्सो के बाद वर्ब है, तो अपने को नॉट ओनली के बाद भी वर्ब ही लिखनी होगी। तो इसका मतलब ये नॉट ओनली जो है ना यहाँ सही नहीं है, इसकी जगह कहाँ है, यहाँ। अब जब इसकी जगह यहाँ होगी तो इसके बाद क्या होगा, हैज़, और बट आल्सो के बाद भी क्या है, हैज़। तो ये सेंटेंस अब सही होगा। इस नॉट ओनली की जगह यहाँ नहीं है, इसकी जगह यहाँ है, और ये मिस्टेक है कहाँ, ये सेंटेंस के ए पार्ट में मिस्टेक है। तो दोस्तों यही इसका आंसर है, जहाँ एरर होती है वही आंसर होता है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ये। और हमें रूल क्या याद रखना पड़ेगा, हमारे को रूल ये याद रखना पड़ेगा कि बट आल्सो के बाद जो पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है वही नॉट ओनली के बाद होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होगा तो सेंटेंस में एरर होगी। और बेस बनाना किसको है, नॉट ओनली को बेस बनाना है, सॉरी बट आल्सो को बेस बनाना है। जो चीज़ बट आल्सो के बाद हो वही नॉट ओनली के बाद होनी चाहिए। अक्सर ऐसा होता नहीं है तो सेंटेंस में एरर हो जाती है। ठीक है, तो बेस उसको बनाना है। तो ये तो हुआ इसका पहला रूल। इसका दूसरा रूल क्या है उसकी बात करते हैं। दूसरा रूल ये है बी, बी रूल की बात करेंगे अपने। कई बार क्या होता है कि सेंटेंस की शुरुआत होती है नॉट ओनली से, और नॉट ओनली के बाद होना चाहिए क्या, हेल्पिंग वर्ब, और फिर होना चाहिए सब्जेक्ट। अगर <coughs> ये तीन बातें सही है, Not only helping verb subject, ये तीन बातें सही हैं। तो अगर यहाँ पर सेंटेंस में बट आल्सो दे रखा है और बट आल्सो के बाद यहाँ पर क्या है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। अब आपको बट आल्सो को बेस नहीं बनाना है, बट आल्सो के बाद कुछ भी हो, लेकिन ये तीन चीजें सीक्वेंस से पढ़ी है। सबसे पहले नॉट ओनली, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट। तो ऐसा सेंटेंस हमेशा नो एरर वाला होगा, इस सेंटेंस में कोई एरर नहीं होगी। लेकिन इसमें भी अगर एरर होनी होगी तो कैसे होगी, तो ये सब्जेक्ट को पहले और वर्ब को, अगर ये ऐसे दे देगा कि नॉट ओनली को तो स्टार्टिंग में लिख देगा और फिर ऐसे लिख देगा सब्जेक्ट और फिर वर्ब, <coughs> ऐसे लिखेगा ना, तो यहाँ गड़बड़ हो जाएगी। फिर यहाँ पर फिर गड़बड़ हो जाएगी अगर नॉट ओनली से सेंटेंस की शुरुआत हो रही है तो यहाँ पर गड़बड़ हो जाएगी, यहाँ पर फिर एरर हो जाएगी। अगर नॉट ओनली से शुरुआत हो रही है, हेल्पिंग वर्ब है और सब्जेक्ट है जब, तो इस सेंटेंस में कोई एरर नहीं है। अगर इसको इंटरचेंज करता है, पहले सब्जेक्ट फिर वर्ब, तो फिर इस तरह का अगर कॉन्सेप्ट बनेगा ना, तो फिर सेंटेंस के इसी पार्ट में एरर होगी। एक एग्जाम्पल से इस बात को हम समझेंगे। क्वेश्चन, क्वेश्चन ये है जैसे कि not only, not only has he a car but also, but also he has a bike. मान लो ये सेंटेंस है कोई एरर का, और ये है इसका ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी और ये है डी। अब देखो हमने देखा कि सेंटेंस की शुरुआत किससे हो रही है, नॉट ओनली से, और उसके बाद क्या है, हेल्पिंग वर्ब ये रहा, और उसके बाद सब्जेक्ट। तो बस आगे पढ़ो ही मत, ये सेंटेंस सही होगा, आप इस पे टाइम वेस्ट मत करो, ये सेंटेंस सही होगा, इसमें कोई भी एरर नहीं होगी। अगर नॉट ओनली से सेंटेंस की शुरुआत हो रही है, हेल्पिंग वर्ब है, सब्जेक्ट है, तो बस आगे टाइम वेस्ट मत करो, ये सेंटेंस सही होगा। लेकिन इस तरह का सेंटेंस एरर वाला भी हो सकता है। मान लो मैं इसी सेंटेंस को ऐसे लिखता हूँ, <coughs> not only he has, not only he has a car but also, but also he has a bike. मान लो ऐसा सेंटेंस है ना, तो अब नॉट ओनली से सेंटेंस की शुरुआत हो रही है तो फिर ही हैज नहीं हो सकता, क्या होगा, हैज ही होना चाहिए था। इसका मतलब यहाँ सेंटेंस में मिस्टेक होगी। ये हमारा कॉन्सेप्ट नंबर टू जो कि नॉट ओनली बट आल्सो के लिए है। किसके लिए है, नॉट ओनली बट आल्सो के लिए। ये concept not only but also के लिए है और ये दूसरा कॉन्सेप्ट है। एक तीसरा कॉन्सेप्ट भी है, उसमें क्या है देखते हैं।
तीसरा कॉन्सेप्ट ये है, नॉट ओनली बट आल्सो का तीसरा कॉन्सेप्ट ये है दोस्तों कि जब मैं इंग्लिश में अगर लिखूं तो ऐसे लिखूंगा कि when two और टू और more subjects, more subjects joined with, joined with not only और बट आल्सो। जब दो या उससे अधिक subject not only but also से जुड़े होंगे तो वर्ब किसके अनुसार होगी? Verb according to, according to the second subject बोल दो या नियरेस्ट सब्जेक्ट, नियरेस्ट सब्जेक्ट। जब दो सब्जेक्ट आपस में नॉट ओनली बट आल्सो से जुड़े होंगे, हिंदी में भी लिख लेते हैं अपने, कुछ हिंदी मीडियम के बच्चे हैं जैसे, तो ये रूल ये है बच्चों कि जब दो सब्जेक्ट्स, जब दो subjects not only but also से जुड़े हों, नॉट ओनली बट आल्सो से जुड़े हों तो वर्ब का यूज, वर्ब का यूज पास वाले सब्जेक्ट के अनुसार होगा, पास वाले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के अनुसार, अनुसार होगा। अब कौन सा पास वाला सब्जेक्ट है जो वर्ब के पास में होगा, जो वर्ब के पास में होगा उसको हम कह रहे हैं कि पास वाले सब्जेक्ट के अनुसार इसका प्रयोग होगा। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे मान लो हम ऐसे लिखते हैं कि not only, not only the principal, not only the principal but also, but also teachers, but also teachers has called me, has called me. अब मान लो कि ये कोई एरर का क्वेश्चन है। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट है, ये सेंटेंस का बी पार्ट है, ये सेंटेंस का सी पार्ट है और ये है सेंटेंस का डी पार्ट। अब अपने से पूछा जा रहा है बताओ एरर कहाँ है, तो हमने देखा कि दो सब्जेक्ट हैं, एक तो प्रिंसिपल और एक टीचर्स। दो सब्जेक्ट किससे जुड़े हुए हैं? नॉट ओनली बट आल्सो से। और जब दो subject not only but also से जुड़े होते हैं तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग होती है? वर्ब अपने नियरेस्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होती है, पास वाले सब्जेक्ट के अनुसार आती है। तो पास वाला स-, ये रही वर्ब और इसका पास वाला सब्जेक्ट कौन है? टीचर्स। टीचर्स तो प्लूरल है, तो ये वर्ब कैसी होनी चाहिए दोस्तों? ये प्लूरल होनी चाहिए, हैव आना चाहिए। और ये मिस्टेक है कहाँ? ये मिस्टेक है सी पार्ट में। तो हमारा आंसर क्या होगा? सी। तो ये नॉट ओनली बट आल्सो के तीन कंसेप्ट आपको ध्यान में रखने हैं। नॉट ओनली बट आल्सो से जब भी कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इसी तरह का क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा। <coughs> नो सुनर के साथ जोड़ा बनाता है देन, कोई और जोड़ा आ गया तो गलत, लेकिन नो सुनर के साथ और क्या बातें याद रखनी है उसकी भी बात करेंगे अपने। और हार्डली स्केसली के साथ क्या बात याद रखनी है वो याद रखनी है कि नो सुनर के साथ तो देन, हार्डली स्केसली के साथ वेन, और नो सुनर के बाद जो टेंस आता है उसी का फर्स्ट टेंस देन के बाद आना चाहिए। हार्डली या स्केसली के बाद जो टेंस आता है उसी का फर्स्ट टेंस वेन के बाद होना चाहिए। कैसे होता है ये सब अभी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, ऐसे ही कि अपन को ये तो पता है कि नो सुनर के साथ, नो सुनर के साथ देन आता है, ये अपने को पता है, ये जोड़ा है इसका। लेकिन याद रखना कि यहां पर जो टेंस होता है, यहां जो भी टेंस हो, जो टेंस हो, जो भी टेंस हो, इस देन के बाद यहां इसी का, इसी टेंस का, इसी टेंस का फर्स्ट टेंस होना चाहिए, फर्स्ट या इंडेफिनेट टेंस होना चाहिए, इंडेफिनेट टेंस होना चाहिए। और ये बात हार्डली स्केसली पर भी लागू होती है, हार्डली और स्केर्सली। हार्डली स्केसली के साथ जोड़ा बनाता है वेन, ये बात हमें पता है, लेकिन यहाँ पर भी याद रखना कि यहाँ पर जो टेंस होगा, यही बात मैं इसके लिए भी कहूँगा, ये बात इसके लिए भी है, ये बात इसके लिए भी है। यहाँ पर हार्डली स्केसली के बाद जो टेंस होगा, इसी टेंस का पहला टेंस वेन के बाद होना चाहिए। अब ये कैसे होता है यहाँ पर देखिए, <clears throat> दो क्वेश्चन से हम इस पूरी बात को समझ सकते हैं कि टेंस का क्या चक्कर है। जैसे मान लो हम ऐसे लिख रहे हैं कि no sooner, no sooner had he plucked, no sooner had he plucked flowers, plucked flowers than the gardener, then the gardener scolded him, scolded him, और ये नो एरर। ये इसका ए पार्ट, ये इसका बी पार्ट, ये इसका सी पार्ट और ये डी। अब देखो यहां पर कह रहा है नो सुनर हैज द, हैज और ये वर्ब की third form, has plus third form, ये बच्चों कौन सा टेंस होता है? हैज प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्रेजेंट टेंस होता है, हमें पता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है ये।
Has have plus third form present perfect tense में होता है ना, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। और जो नो सूनर के बाद जो टेंस आता है उसी का पहला टेंस then के बाद आना चाहिए, तो इसका मतलब सिंपल प्रेजेंट टेंस आना चाहिए। सिंपल प्रेजेंट टेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस सी एस होता है, ये तो सेकंड फॉर्म में स्कोल्ड का अर्थ होता है डांटना, तो इसकी फर्स्ट फॉर्म होनी चाहिए यहाँ पर, तो ये क्या होना चाहिए था, scolds. No sooner has he plucked flowers than the gardener scolds him, क्योंकि यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट हो चाहे कोई सा भी टेंस हो, अगर नो सूनर के बाद जो टेंस है ना उसी का पहला टेंस then के बाद होना चाहिए। तो पहला टेंस का मतलब सिंपल टेंस या इंडेफिनेट टेंस, तो प्रेजेंट इंडेफिनेट या सिंपल प्रेजेंट टेंस आना चाहिए। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस क्या है यहाँ पर, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस ई एस। <coughs> इसी तरह दूसरा क्वेश्चन देख लो कि hardly, hardly had he, had he abused her when she, she calls her parents, <clears throat> her parents और नो एरर। अब ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये सेंटेंस का है बी पार्ट, और ये है सेंटेंस का सी और ये है डी। अब हमने देखा यहाँ पर हार्डली के साथ पेयर वाली गलती तो नहीं है ना, हाँ पेयर वाली गलती तो नहीं है, लेकिन हार्डली के बाद हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म है, जो कि कौन सा टेंस है, पास्ट, और पास्ट में कौन सा टेंस है, पास्ट परफेक्ट। लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये कौन सा टेंस है, पास्ट का है कोई सा भी टेंस हो, तो व्हेन के बाद सिंपल पास्ट टेंस आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो सिंपल प्रेजेंट आ रहा है, तो सिंपल पास्ट क्या होता है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो यहाँ पर ये आना चाहिए दोस्तों, तो ये यहाँ पर एरर है। <coughs> तो उम्मीद है कि आपको, हम्म, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हैं, सारी बातें समझ में आ रही हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करें, कोई भी डाउट हो आपको आप कमेंट करें, आपके कमेंट का तुरंत रिप्लाई किया जाएगा, कोई भी आपका डाउट है उसको क्लियर किया जाएगा। तो ये no sooner, hardly, scarcely, not only but also जो कि मेन चीज़ें हैं जहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसकी बात हम लोगों ने कर ली। कुछ और जोड़े भी बताए मैंने, उन जोड़ों से कैसे प्रश्न आता है उनकी बात करते हैं। तो यहाँ पर अभी मैंने ऑल दो का तो तुम्हें बता ही दिया था कि ऑल दो, ऑल दो के साथ जोड़ा या तो कोमा या येट बनाता है, बट नहीं बनाता। याद रखना, बट इसके साथ जोड़ा नहीं बनाता है। तो अभी मैंने इसका एग्जाम्पल तो बता ही दिया था तुम्हें, दोबारा बताने की आवश्यकता नहीं है। और दूसरी बात, आप इस चीज को याद रखना, किसको, एक तो एज एज और एक सो एज। इस एज एज और सो एज में क्या याद रखने वाली चीज है दोस्तों? एज एज जो है ना, ये तो सभी प्रकार के वाक्यों में आता है, सभी प्रकार के वाक्य, सभी प्रकार के वाक्य में इसका यूज किया जाता है। सभी प्रकार के वाक्य का मतलब चाहे एफर्मेटिव हो चाहे नेगेटिव हो, कैसा भी सेंटेंस हो, एज एज का यूज कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए लिमिटेशंस हैं। सो एज के लिए एक सीमा है, और वो क्या कि ये केवल नेगेटिव सेंटेंस में ही यूज होता है, केवल नेगेटिव सेंटेंस, केवल नेगेटिव सेंटेंस में इसका यूज किया जाएगा। इन दो बातों को ध्यान में रखें, एज एज सभी प्रकार के वाक्यों में आता है और सो एज केवल नेगेटिव सेंटेंसेस में आता है। और दूसरी बात, इन दोनों के बीच यहाँ पर बात पूछी जाए डिग्री की, तो इनके बीच में डिग्री कैसी होनी चाहिए? तो दोस्तों ये डिग्री होनी चाहिए पॉजिटिव। कैसी डिग्री होनी चाहिए? पॉजिटिव डिग्री यहाँ पर बीच में होनी चाहिए। और इसके अलावा कोई डिग्री आ गई तो फिर वो गलत होगा। तो फिर यार क्या गलत, यहाँ पर क्या समझने वाली बात नहीं है। तो अगर हमें ये सारी बातें पता है ना, तो फिर हम कोई सा भी क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे। आपको याद क्या रखना है कि एज एज सभी प्रकार के वाक्यों में आता है, सो एज केवल नेगेटिव सेंटेंस में आता है। दोनों के बीच में डिग्री कौन सी आती है? डिग्री तीन है, पॉजिटिव, कंपेरेटिव, सुपरलेटिव। तो एज एज सो एज के बीच में हमेशा पॉजिटिव डिग्री का यूज किया जाता है। तो सेंटेंस से समझते हैं बच्चों कैसे। जैसे मान लो कि हमारे पास सेंटेंस ये है कि you are, you are so good, you are so good as your brother, तुम उतने अच्छे हो जितना तुम्हारा भाई। मान लो ये सेंटेंस है, you are so good as your brother, और ये इसका सी पार्ट हो गया, ये इसका डी हो गया। अब देखो इस सेंटेंस में एरर क्या है। चलो एक बार अपने सारे क्वेश्चन लिख लेते हैं, फिर अपने एरर की बात करेंगे। ये पहला क्वेश्चन हो गया, और question number second, question number second है कि he is as, he is as cleverer, cleverer as his parents, as his parents. ये इसका दूसरा क्वेश्चन बी और ये सी और ये डी। और थर्ड क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर कि you are, you are not so wise, you are not so wise as your friends, as your friends, और यहाँ पर नो एरर। तो ये है सेंटेंस का ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी और ये है सेंटेंस का डी पार्ट। अब देखें कि इसमें क्या एरर है। <clears throat> अपने को दोबारा मैं बातें बता रहा हूं कि अपने को याद रखना है कि एज एज तो सभी टाइप के सेंटेंसेस में आता है और सो एज जो है केवल नेगेटिव सेंटेंस में आता है और दोनों के बीच में डिग्री जो होती है वो पॉजिटिव होती है। तो यहाँ पर सो एज नहीं हो सकता, ए पार्ट में एरर है। क्यों नहीं हो सकता? सो एज ये रहा सो, ये रहा एज, सो एज क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि सेंटेंस नेगेटिव ही नहीं है। नेगेटिव सेंटेंस में ही तो यूज कर सकते हैं हम सो एज को। यहाँ पर सेंटेंस नेगेटिव नहीं है इसलिए हम सो एज का यूज नहीं करेंगे। और यहाँ ये गलती ए पार्ट में है तो हमारा आंसर क्या होगा? <clears throat> हमारा आंसर होगा ए। इसी तरह he is as clever as his parents. हाँ, यहाँ एज एज तो सभी प्रकार के वाक्यों में आता है, ये बात ठीक है, लेकिन क्लेवरर, क्लेवरर तो कंपेरेटिव डिग्री होती है, पॉजिटिव डिग्री क्या होती है इसकी? क्लेवर। क्लेवर होता है चालाक, क्लेवर पॉजिटिव डिग्री है, क्लेवरर कंपेरेटिव डिग्री है और क्लेवरेस्ट सुपरलेटिव डिग्री है। तो यहाँ पर किसका प्रयोग होना चाहिए था? पॉजिटिव डिग्री का। यहाँ पर क्लेवर होना चाहिए, क्लेवरर नहीं होगा। तो यहाँ पर सेंटेंस में एरर है। <coughs> फिर है ये सेंटेंस, ये नेगेटिव सेंटेंस है और नेगेटिव सेंटेंस में एज एज का यूज होता है और इन दोनों के बीच में पॉजिटिव डिग्री है तो है, तो इस सेंटेंस में कोई भी एरर नहीं है दोस्तों। तो उम्मीद है ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर है, बहुत ही आसान है, चुटकियों में ये इस टाइप का क्वेश्चन आ गया तो ऐसे फटाफट से आप कर सकते हो। फिर एक बार बता दूं, एज एज सभी टाइप के सेंटेंसेस में आता है और so as only negative sentence में, दोनों के बीच में डिग्री जो होगी ना वो पॉजिटिव होनी चाहिए दोनों के बीच में। बस इतनी सी बात याद रखिए, कहाँ गलत होगा ये क्वेश्चन, कभी नहीं हो सकता। चलिए आगे अगले कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। अगला कॉन्सेप्ट जो है हमारा वो ये आइदर और और नाइदर नोर का। आइदर के साथ जोड़ा बनाता है और, और नाइदर के साथ जोड़ा बनाता है नोर। आइदर के साथ जोड़ा बनाता है और, नाइदर के साथ जोड़ा बनाता है नोर। ये बातें तो याद रखनी ही हैं, लेकिन कुछ और बातें भी याद रखनी है दोस्तों यहाँ पर। वो क्या कि कई बार आइदर और ना होकर आइदर ऑफ होता है या फिर नाइदर ऑफ होता है। आइदर ऑफ भी होता है और नाइदर ऑफ भी होता है। नाइदर ऑफ हो या आइदर ऑफ हो, इन दोनों के साथ यहाँ पर जो आप सब्जेक्ट लिखेंगे ना वो कैसा होना चाहिए, प्लूरल होना चाहिए। और यहाँ पर जो वर्ब लिखोगे वो कैसी होनी चाहिए, वो सिंगुलर होनी चाहिए। वर्ब तो होनी चाहिए सिंगुलर और सब्जेक्ट होना चाहिए प्लूरल। और यहाँ पर आइदर और, आइदर के साथ नाइदर नोर के, आइदर के साथ जोड़ा बनाता है और नाइदर के साथ नोर, लेकिन ये अलग चीज़ है आइदर ऑफ और नाइदर ऑफ। और एक बात तो आप ये याद रखें, दूसरी बात आपको याद ये रखनी है कि जब दो सब्जेक्ट्स, जब दो सब्जेक्ट्स दो सब्जेक्ट्स आइदर और, आइदर और या फिर नाइदर नोर, नाइदर नोर से जुड़े हों, <coughs> जुड़े हों तब वर्ब का यूज, वर्ब का <coughs> यूज बाद वाले सब्जेक्ट के अनुसार होना चाहिए, बाद वाले सब्जेक्ट के अनुसार होना चाहिए, बाद वाले सब्जेक्ट के अनुसार, बाद वाले सब्जेक्ट के अनुसार इसका यूज होना चाहिए। ये तीसरी बात याद, दूसरी बात याद रखनी है। वैसे तो तीसरी होगी कि आइदर के साथ और, नाइदर के साथ नोर, और आइदर ऑफ नाइदर के साथ सब्जेक्ट प्लूरल वर्ब सिंगुलर, और जब दो सब्जेक्ट आपस में आइदर और नाइदर नोर से जुड़े होंगे तो वर्ब का यूज बाद वाले सब्जेक्ट के अनुसार होगा। अब इन्हीं सारी बातों को हम क्वेश्चन से समझते हैं। क्वेश्चन से ऐसे समझते हैं, हमारे पास पहला क्वेश्चन ये है कि either of, either of your two, either of your two sons are lazy. मान लो अपन ये लिखते हैं और ये नो एरर, ये है इसका ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सी और ये है डी। दूसरा क्वेश्चन ये है <clears throat> कि neither of his neither of his two sons is obeying, obeying him और नो एरर। ये इसका ए पार्ट, ये बी और ये सी और ये डी। एक तीसरा क्वेश्चन अपन ऊपर लिख लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन कि either, either she, either, either she और हर sons, her sons are lazy, ठीक है, और नो एरर। अब ये सेंटेंस का है फर्स्ट पार्ट, ये सेंटेंस का है सेकंड पार्ट, ये सेंटेंस का है थर्ड पार्ट और ये सेंटेंस का है फोर्थ पार्ट। अब कहाँ क्या एरर है वो अपने यहाँ पर देखते हैं।
फिर एक बार बातें याद ये रखनी है कि आइदर के साथ जोड़ा बनाता है और नाइदर के साथ नोर। और दूसरी बात याद ये रखनी है कि आइदर ऑफ हो चाहे नाइदर ऑफ हो, सब्जेक्ट तो होगा प्लूरल, वर्ब होगी सिंगुलर। तीसरी बात याद ये रखनी है कि जब दो सब्जेक्ट आपस में आइदर और नाइदर नोर से जुड़े होंगे तो वर्ब का प्रयोग पास वाले सब्जेक्ट, सॉरी बाद वाले सब्जेक्ट के अनुसार होगा। तो यहाँ पर आइदर ऑफ के साथ ये वाला रूल है, यहाँ से आइदर ऑफ के साथ सब्जेक्ट प्लूरल हो तो टू सन्स, ये तो प्लूरल है, वर्ब कैसी होनी चाहिए सिंगुलर, तो आर नहीं चलेगा, यहाँ पर होना चाहिए इज। जी हाँ, यहाँ पर अपने को लग रहा है अजीब यार, सन्स इज, हाँ सन्स इज ही होगा यहाँ, either of your two sons is lazy. <clears throat> तो यहाँ पर आइदर ऑफ के साथ यहाँ पर Noun तो प्लूरल होगी लेकिन वर्ब कैसी होगी सिंगुलर। और यहाँ पर नाइदर, नाइदर ऑफ के साथ नाइदर ऑफ टू सन्स, ये प्लूरल है लेकिन वर्ब सिंगुलर होनी चाहिए और वर्ब सिंगुलर है तो ये सेंटेंस करेक्ट है, इसमें कोई एरर नहीं है। और यहाँ पर दो सब्जेक्ट हैं, एक तो शी और एक हर सन्स, और जब भी दो सब्जेक्ट आइदर और नाइदर नोर से जुड़े होते हैं तो वर्ब बाद वाले सब्जेक्ट के अनुसार आती है, तो बाद वाला सब्जेक्ट कौन है सन्स, और इसके साथ क्या आ गया आर, तो इस सेंटेंस में कोई भी एरर नहीं है। लेकिन दोस्तों इसी कॉन्सेप्ट से जुड़ा हुआ एक कॉन्सेप्ट और है जो इसी से जुड़ा हुआ है। कई बार क्या होता है कि दो से अधिक सब्जेक्ट जो होता है ना, वहां पर दो से <coughs> अधिक लोगों की बात होती है, तो आइदर नाइदर का प्रयोग तो केवल दो लोगों के लिए होता है। अगर दो से अधिक हो तो फिर क्या करना चाहिए, वो इसी से जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट है, इसकी बात अपने यहां पर कर लेते हैं। देखो हमें याद ये रखना है कि आइदर हो या नाइदर, आइदर या नाइदर, आइदर नाइदर का यूज ओनली टू के लिए होता है। और मान लो मोर देन टू हो, क्या हो, मोर देन टू हो, मोर देन टू, तब अपने क्या करें, तब अपने क्या करेंगे कि जो आइदर ऑफ होगा उसके स्थान पर तो होगा वन ऑफ, और जो नाइदर होगा उसके स्थान पर क्या लिखेंगे नन ऑफ। तो वन ऑफ नन ऑफ कब, कब लिखना ये, जब दो से अधिक हो। और रूल वही है, इसके साथ भी वही बनेगा कि यहाँ पर जो सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट तो होगा प्लूरल, लेकिन यहाँ पर आने वाली जो वर्ब होगी वो कैसी होगी, वो सिंगुलर होगी। सब्जेक्ट तो प्लूरल होगा लेकिन वर्ब सिंगुलर होगी, किसके साथ, वन ऑफ नन ऑफ के साथ भी। आइदर ऑफ नाइदर ऑफ के साथ तो है ही, लेकिन वन ऑफ नन ऑफ के साथ भी यही रूल है कि सब्जेक्ट तो प्लूरल होगा, वर्ब सिंगुलर होगी। कैसे होगी, जैसे यहां पर देखिए, <clears throat> जैसे अपने कहते हैं neither of Neither of his four sons, neither of his four sons looked after him, looked after him, उसके चार लड़कों में से कोई भी उसकी देखभाल नहीं करता है। तो ये है सेंटेंस का ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी पार्ट और ये है D. Neither of his four sons looked after him, एक तो ये सेंटेंस हो गया, और दूसरा सेंटेंस ये है कि either of, either of your two books, either of your two books are interesting, are interesting, और ये है सेंटेंस में नो एरर। अब ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये सेंटेंस का है बी पार्ट, और यहाँ सेंटेंस में है सी पार्ट और ये है डी। अब दोस्तों क्या गलती है, देखें यहाँ पर ये कह रहा है कि neither of your four sons, four sons तो ये तो मोर देन टू हो गया, और जब मोर देन टू होता है तो फिर आइदर ऑफ नाइदर ऑफ का यूज नहीं होगा। यहाँ पर क्या होना चाहिए, नन ऑफ। यहाँ पर होगा none of your four sons looked after him, none of his four sons, sorry, उसके चार लड़कों में से कोई भी उसकी आज्ञा का पालन नहीं करता है, तो उसकी देखभाल नहीं करता है। लुक्ड आफ्टर देखभाल करना एक फ्रेजल वर्ब है। Either of your two books are interesting, either of your two books, तो आइदर ऑफ के साथ तो यहाँ पर Noun Pronoun प्लूरल होता है, लेकिन वर्ब कैसी होती है, सिंगुलर, तो यहाँ पर इज आना चाहिए, और यहाँ पर केवल दो ही लोगों की बात हो रही है और आइदर ऑफ नाइदर ऑफ का प्रयोग दो लोगों के लिए किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों एक तीसरे टाइप का भी क्वेश्चन आता है कभी-कभी, उसको आप माइंड में रखें। ये इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन और मैं बताने जा रहा हूँ यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर थर्ड, कि जैसे मान लो कभी-कभी इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है, she is one of those girls, she is one of those girls who is playing, who is playing well, ठीक है, और ये नो एरर। ये इसका ए पार्ट, ये इसका बी पार्ट, ये इसका सी पार्ट और ये डी। अब देखो यहाँ पर इसमें, इसमें क्या एरर है, तो ये एक तीसरे टाइप का क्वेश्चन है। यहाँ पर कई बच्चे गलती क्या कर देते हैं को वो ये देखते हैं कि यार वन ऑफ ये तो हो गया प्लूरल और ये वर्ब होगी सिंगुलर, और <coughs> वो इस सेंटेंस में नो एरर बता देते हैं, पर ऐसा नहीं है, नो एरर नहीं होगी सेंटेंस में। यहाँ पर आपको रिलेटिव प्रोनाउन भी दिख रहा है और रिलेटिव प्रोनाउन का एंटीसीडेंट यहाँ पर है गर्ल्स। अब आप इस रूल को भूल जाइए, वन ऑफ नन ऑफ इसको भूल जाइए, आप तो इस रिलेटिव प्रोनाउन पर आइए। देखिए इसके पहले प्लूरल है क्या, नाउन या प्रोनाउन प्लूरल है क्या, तो आपको ये वर्ब भी प्लूरल करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर ये हो जाएगा आर, अगर ये सिंगुलर है तो ये वर्ब भी सिंगुलर। अब आप इसको भूल जाइए, वन ऑफ नन ऑफ जो भी है, आप तो सीधा किस पर ध्यान देंगे, आप ध्यान देंगे कि हु पर या कोई भी रिलेटिव प्रोनाउन हो सकता है, और उससे पहले आने वाला Noun Pronoun उसका एंटीसीडेंट कहलाता है। ये बात हम लोगों ने, जो बच्चे पढ़ चुके हैं मेरे से क्लास में, जब हम लोगों ने प्रोनाउन को पढ़ा था तब बात की थी हमने रिलेटिव प्रोनाउन में। तो यहाँ पर ये रिलेटिव प्रोनाउन है, इससे पहले आने वाला नाउन या प्रोनाउन एंटीसीडेंट कहलाता है, और ये वर्ब जो होती है ना वो इसी के अनुसार होती है। ये सिंगुलर होता है, ये गर्ल होता तो ये इज हो जाता, ये गर्ल्स है तो वो आर हो जाएगा। तो ये एक इस टाइप का क्वेश्चन भी आपको याद रखना चाहिए। <clears throat> तो दोस्तों कमेंट करके बताइएगा कैसे लग रहे हैं आपको कॉन्सेप्ट और कैसे लग रहे हैं आपको क्वेश्चन। ये आपकी फाइनल तैयारी है परीक्षा से पहले, ये सारी चीज़ें पढ़ के जाइए, अच्छी तरह से सुनिए, टाइम दीजिए, धीरे धीरे स्पीड अगर आपको लग रहा है तेज़ है तो आपके पास तो ऑप्शन है कि आप धीरे धीरे भी इसको सुन सकते हैं और बढ़िया तैयारी करें और भारतीय सेना का हिस्सा बने, भारत की सरहदों की रक्षा करने के लिए वीर जवान जो हैं आप उसकी तैयारी करने जा रहे हैं। तो बहुत ही गौरव की एक नौकरी है, एयरफोर्स में जाना, आर्मी में जाना, नेवी में जाना, तो बहुत ही गौरव की नौकरी है, उसकी तैयारी कर रहे हैं। तो लेज़ी बिल्कुल मत होइएगा और बढ़िया तरीके से पढ़ें और बढ़िया से कॉन्सेप्ट को सुनें और अच्छा सा पेपर करके आएँ। कोई भी क्वेश्चन जो है ना वो गलत नहीं हो, पूरी कोशिश करें। चलिए अगले कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। अगला कॉन्सेप्ट दोस्तों क्या हो सकता है? अगले कॉन्सेप्ट की बात करें तो यहाँ पर हम कुछ कंडीशनल सेंटेंस, हालांकि अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है ये कंडीशनल सेंटेंस। कंडीशनल सेंटेंस वैसे तो एक पूरा टॉपिक है, लेकिन अपने पास इतना समय नहीं है कि हम पूरे टॉपिक को पढ़ें और पढ़ना भी नहीं है अभी हमें पूरे टॉपिक को, अब तो परीक्षा नज़दीक है तो हम मेन कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ मेन कॉन्सेप्ट ही बता रहा हूँ आपको। तो उसी में कंडीशनल सेंटेंस का ये कॉन्सेप्ट है कि कंडीशनल सेंटेंस के दो पार्ट होते हैं, इसको इफ क्लोज या फिर when close भी कह सकते हो आप। इसको क्या बोल सकते हो आप? इसको बोल सकते हो आप इफ या फिर when close. If या when close, close का अर्थ होता है उपवाक्य, ठीक है। और एक होता है <clears throat> मेन क्लोज। एक होता है इफ क्लोज और एक होता है मेन क्लोज। अगर इस इफ क्लोज में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस एस या ई एस हो तो आप तीन काम कर सकते हो। पहला कि मेन क्लोज में भी आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस एस लिख दो। दूसरा काम कि खाली वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी लिख सकते हो अगर सेंटेंस इंपेरेटिव है, मतलब अगर वर्ब से ही सेंटेंस को स्टार्ट करना है तो फिर खाली वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लिख सकते हो। और तीसरी बात कि यहाँ पर अपन विल या शैल भी लिख सकते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ। कैसे, ये कॉन्सेप्ट पहला है हमारा। एक एग्जाम्पल की बात करते हैं इसके ऊपर अपन, <coughs> और एग्जाम्पल क्या है देखते हैं। जैसे अपन ऐसे लिखेंगे <coughs> कि if you, if you heat water, if you heat water और इट स्पेस, इस तरह से। मान लो कि ये कोई फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है और अपने पास ऑप्शन है बॉयल, अपने पास ऑप्शन है बॉयल्स और अपने पास ऑप्शन है बॉइल्ड और अपने पास ऑप्शन है हेड बॉइल्ड, हेड बॉइल्ड। ये अपने पास ऑप्शन है कि if you heat water it boil, boils, boiled, had boiled. तो यहाँ पर इफ के साथ फर्स्ट फॉर्म दे रखी है, तो आप सोचिए जब तक कि क्या हो सकता है। और मैं दूसरा क्वेश्चन लिख रहा हूं कि if she, if she writes a letter, writes a letter और फिर है she, if she write a letter she space it. और ऑप्शन है अपने पास <coughs> पोस्ट, ऑप्शन नंबर बी है, इसको ऐसे लिखो दोस्तों, आ, इसको ऐसे करते हैं, चेंज कर रहा हूं मैं क्वेश्चन। इफ, इसको ऐसे लिखते हैं, इफ यू, इफ यू, इसको भी हटाइए, if you write a letter और फिर यहां पर अपने को लिखना है इट। ऑप्शन नंबर एक post, option number B posted, option number C will will post और या फिर पोस्ट, पोस्ट, पोस्ट्स, इस तरह से लिखते हैं। और एक तीसरा क्वेश्चन है हमारे पास कि if you, if you waste your time, waste your time you space in this exam, in this exam. तो ऑप्शन नंबर <clears throat> पहला है will fail, will fail. Option number दूसरा होगा फेल्ड और ऑप्शन नंबर तीसरा होगा वुड फेल और ऑप्शन नंबर फोर्थ है would have failed, would have और फेल्ड। ठीक है, ये क्वेश्चन है। अब देखो क्या एरर हो सकता है यहाँ कि अपने को रूल याद ये रखना है कि इफ वाले पार्ट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस है तो अगले पार्ट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस भी हो सकता है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से अगर सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट होगा, will shall plus first form भी है। तो if you heat water, if के साथ फर्स्ट फॉर्म आ रही है तो अगले पार्ट में क्या आ सकता है, ये तीनों ही आ सकते हैं। लेकिन इफ यू हीट वाटर, जब तुम पानी को गर्म करते हो ये उबलता एक साइंटिफिक ट्रूथ है और साइंटिफिक ट्रूथ को हमेशा सिंपल प्रेजेंट टेंस में बताते हैं। तो वाटर की बात हो रही है या इट की बात हो रही है, इट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस ई एस का प्रयोग होगा। तो if you heat water it boils, यदि तुम पानी को गर्म करते हो तो यह उबलता है। If you write a letter, तो अब वर्ब से स्टार्ट करना है तो हम क्या लिखेंगे, post it. If you write a letter post it, यदि तुम पत्र लिखते हो तो इसको पोस्ट करो। If you waste your time, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है, है ना, फिर फर्स्ट फॉर्म आ रही है तो अगले पार्ट में क्या होगा, if you waste your time you will fail, क्या हो जाएगा, you will fail in this exam, तुम इस एग्जाम में फेल हो जाओगे। फेल्ड तो हो नहीं सकता, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, और वुड फेल और वुड हैव फेल्ड ये भी नहीं हो सकते, तो आंसर क्या होगा हमारा, विल फेल। तो एक तो इस कॉन्सेप्ट को याद रखें, किसका, <coughs> कंडीशनल सेंटेंस का। एक तो ये कॉन्सेप्ट याद रखें, लेकिन दो कॉन्सेप्ट और मैं बता रहा हूं उनको भी आप ध्यान में रखें, उनसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है। वो क्या है कॉन्सेप्ट, देखते हैं। कॉन्सेप्ट ये है बच्चों कि इफ या when clause, if या when clause और एक इधर होता है मेन क्लॉज, if या when clause और दूसरा मेन क्लॉज। If या when clause में अगर हमारे को दे रखी है सेकंड फॉर्म, तो इधर हमारे को क्या लिखना है, हम वुड प्लस फर्स्ट फॉर्म भी लिख सकते हैं, हम कुड प्लस फर्स्ट फॉर्म भी लिख सकते हैं, और हम माइट प्लस फर्स्ट फॉर्म भी लिख सकते हैं।
<coughs> Would plus first form, could plus first form और माइट प्लस फर्स्ट फॉर्म, अगर इफ वाले पार्ट में वर्ब की सेकंड फॉर्म दे रखी है तो। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि इधर वाला सेंटेंस, ये मेन क्लोज जो होता है ना, ये अगर पैसिव वॉइस में हो, <coughs> पैसिव वॉइस में हो तो ये जो वुड प्लस फर्स्ट फॉर्म है ना, हम इसको पैसिव फॉर्म में से लिखेंगे वुड बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, और इसको हम जो है, सॉरी, इसको एक बार इसी की बात कर रहे हैं अपने यहाँ, तो एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि एग्जाम्पल ये है कि if you, if you went Agra, if you went Agra, you would, you would see the Taj, you would see the Taj Mahal, ये सेंटेंस है। अब हमारे पास इफ के साथ क्या दे रखा हमें, वर्ब की सेकंड फॉर्म, और जब इफ के साथ सेकंड फॉर्म होगी तो अगले पार्ट में would plus first form, could plus first form या माइट प्लस फर्स्ट फॉर्म होगा। तो ये रहा वुड प्लस फर्स्ट फॉर्म, इसलिए ये सेंटेंस क्या है, करेक्ट है। आपको इसका ध्यान रखना है कि इफ के साथ सेकंड फॉर्म है तो अगले पार्ट में वुड प्लस फर्स्ट फॉर्म। इसी तरह मान लो अपन यहाँ पर ऐसे लिखते हैं, if you called me, if you called me I would come, I would come. तो देखो फिर इफ के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म है, अगले पार्ट में वुड प्लस फर्स्ट फॉर्म। लेकिन कभी-कभी उधर वाला सेंटेंस पैसिव होता है तो फिर हम उसको would be plus third form भी लिख सकते हैं। जैसे मान लो ये सेंटेंस है कि if you if you plucked flowers, if you plucked flowers the gardener, the gardener punish you, gardener punish you, ये सेंटेंस है। अभी तो ये वर्ब इफ के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म है, तो अगले पार्ट में क्या आ रहा है, the gardener would punish you, ये would punish you, would punish, would plus first form, ये सेंटेंस करेक्ट है। लेकिन ये वाला सेंटेंस इधर का पैसिव बना होता तो कैसे लिखते अपन, तो अपन ऐसे लिखते कि if you plucked flowers, if you plucked flowers the gardener, the gardener, sorry gardener नहीं, अपने सेंटेंस को पैसिव बना रहे हैं ना, अपने सेंटेंस को पैसिव बना रहे हैं तो अपने ऐसे लिखेंगे if you plucked flowers, पैसिव बनाएंगे तो इसको पहले लिखेंगे you would be punished, you would be punished by the gardener, by the gardener. तो दोस्तों यहाँ पर कुछ नया नहीं किया हमने, हमने पैसिव बनाया, यू को पहले ले आए यू, और ये जो वुड प्लस फर्स्ट फॉर्म है would be plus third form हो गया, और गार्डनर को बाय द गार्डनर लिख दिया। इस तरह से ये कंडीशनल सेंटेंस का सेकंड कंसेप्ट है कि अगर इफ के साथ पहले हमने पढ़ा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस ई एस है, ये देखो ये पीछे कंसेप्ट हमने क्या पढ़ा था कि अगर इफ के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस ई एस है जब तो अपने को ये ये करना है, और अगर यहाँ पर हम बात करें कि इफ के साथ सेकंड फॉर्म है तो हमें would could might plus first form लिखना कोई सा भी हो सकता है इनमें से। और अगर सेंटेंस पैसिव होगा मेन क्लोज वाला तो हम उसको would be plus third form, could be plus third form, might be plus third form भी कर सकते हैं। तो एक तीसरा कॉन्सेप्ट और है इसका, उसको और देख लेते हैं। <coughs> तीसरा कॉन्सेप्ट क्या है कि कंडीशनल सेंटेंस में इफ या when clause, if या when clause है कॉमा और फिर मेन क्लॉज, फिर मेन क्लॉज है, तो यहां पर अगर अपने को हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म दे रखी है तो हम इसका जो मेन क्लॉज है उसमें क्या लिखेंगे, उसमें लिखेंगे वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। और ये दोस्तों could have plus third form भी हो सकता है, might have plus third form भी हो सकता है। और अगर ये सेंटेंस पैसिव हुआ तो हम इसको क्या लिख देंगे, हम इसको लिख देंगे would have been, would have been plus verb की थर्ड फॉर्म। तब हम इसको ऐसे कर देंगे। एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लो कि हम ऐसे लिखते हैं कि if you had, if you had plucked flowers, if you had plucked flowers, the gardener, the gardener would punish you, the gardener would punish you. अब देखो यहां पर हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म है, इफ, इफ भी लिखेंगे, if you had plucked flowers the gardener would punish you. If के साथ हैड प्लस थर्ड फॉर्म है तो अगले पार्ट में ये रहा, वुड प्लस फर्स्ट फॉर्म लिखा हमने, ये गलत है। यहाँ पर क्या होना चाहिए था, यहाँ पर होना चाहिए था वुड हैव पनिश्ड। क्या होना चाहिए था, the gardener would have punished you, ये होना चाहिए था, ये नहीं होना चाहिए था। और कई बार क्या होता है कि उस वाले मेन क्लोज का पैसिव बनाना होता है तो हम कैसे बनाएंगे, तो हम इस सेंटेंस को ऐसे लिख सकते हैं, if you had, if you had plucked flowers, if you had plucked flowers You would have been, you would have been punished by, punished by the gardener. ठीक है, तो ये पैसिव बन गया। हमने वुड हैव बीन लिखा है अब की बार, would have been plus third form, क्योंकि हमने इधर वाले सेंटेंस को अब हमने पैसिव बना दिया है। तो बच्चों ये याद रखने तीन कॉन्सेप्ट, इफ के साथ फर्स्ट फॉर्म एस सी एस होता है तो अगले पार्ट में will shall plus first form verb की फर्स्ट फॉर्म हो सकता है, और अगर इफ के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो would could might plus first form, और पैसिव होगा तो would be could be might be भी हो सकता है। और इफ के साथ हैड प्लस थर्ड फॉर्म होगा तो अगले पार्ट में would have could have might have, और पैसिव होगा तो would have been could have been might have been third form भी हो सकता है। <coughs> तो आनंद लीजिए क्लास का। और भी कुछ कुछ कॉन्सेप्ट हैं जहां से प्रश्न पूछा जा सकता है, उन कॉन्सेप्ट को भी नहीं छोड़ेंगे अपने, और उन कॉन्सेप्ट की भी बात करते हैं। <clears throat> चलिए देखिए, अब हम बात करेंगे एडवर्ब से थोड़ी सी, कि एक होता है adverb of manner. Adverb of manner क्या होता है? Adverb of manner, adverb of manner. Adverb of manner का अर्थ होता है किसी कार्य का तरीका बताना, और ज्यादातर ये वर्ड, वर्ड जो होते हैं ना एल वाई वाले होते हैं, जैसे क्विकली, इजली, स्लोली, फ्लुएंटली वगैरह। और एक ये हो गया एडवर्ब ऑफ मैनर, और एक होता है adverb of place. Adverb of place ये होता है स्थान, ठीक है, प्लेस। और तीसरा होता है एडवर्ब ऑफ टाइम, ये होता है समय। अगर किसी भी सेंटेंस में इन तीनों का जिक्र किया जाए, तरीका, समय और स्थान, यानी कि हम किसी भी इंसिडेंट के बारे में, किसी भी घटना के बारे में किसी व्यक्ति को इंफॉर्मेशन देना चाहें तो हम उस एक तो ये बताते हैं कि वो घटना कैसे घटी, एक हम बताते हैं कहाँ घटी, एक हम बताते हैं कब घटी। तो हम तीन चीज़ों की इंफॉर्मेशन देते हैं, कैसे, कब और कहाँ। तो इसकी एक सीरीज होती है दोस्तों, इसका एक क्रम होता है। अगर आपने उस क्रम को गलत कर देंगे ना तो सेंटेंस में एरर होगी। क्रम क्या होता है? एमपीटी।
<clears throat> क्रम क्या होगा? एमपीटी क्रम। एक तो एमपीटी क्रम होता है और एक पीएमटी क्रम होता है। कब एमपीटी होता है और कब पीएमटी होता है, इसको देखना है थोड़ा सा। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहले हम बात करें इस एमपीटी का अर्थ क्या है। इस एमपीटी का अर्थ है adverb of manner, M P का अर्थ है एडवर्ब ऑफ प्लेस और टी का अर्थ है एडवर्ब ऑफ टाइम। तो ये एमपीटी क्रम कैसे लगता है? जैसे अपने ऐसे लिखा कि they shouted, they shouted, they shouted in the class, in the class loudly yesterday, yesterday और नो एरर, ये सेंटेंस है। तो ये है इसका ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी और ये है डी। ये कह रहा है they shouted in the class loudly yesterday. तो अगर हम <clears throat> एक, एक थोड़ा सा चेंज करते हैं अपने इसको, ओब्लिक को लगाते हैं यहाँ। अब देखो in the class, in the class तो है एडवर्ब ऑफ प्लेस, ये तो एडवर्ब ऑफ प्लेस है, और लाउडली एल वाई वाला शब्द एडवर्ब ऑफ मैनर है और येस्टरडे एडवर्ब ऑफ टाइम है। तो ये सेंटेंस बी पार्ट में एरर है। एरर क्या है कि यहाँ पर जो है ना पहले लाउडली आएगा फिर इन द क्लास आएगा, पहले क्या आएगा लाउडली फिर आएगा इन द क्लास, क्योंकि हमें एमपीटी क्रम को फॉलो करना है। सबसे पहले तो एडवर्ब ऑफ मैनर, तो ही शाउटेड, ही शाउटेड, यहाँ पर इन द क्लास पूरा इधर ले जाएंगे, he shouted loudly in the class yesterday. ये सेंटेंस ऐसे होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर एमपीटी क्रम को फॉलो करना है हमें। लेकिन ये पीएमटी कब फॉलो होता है? <clears throat> पीएमटी दोस्तों चार वर्ब के साथ ही होता है, एक तो कम, एक गो, एक एंटर और एक अराइव। बस ये चार वर्ब के साथ ही अपन पीएमटी क्रम को लगा सकते हैं। इन चार वर्ब के साथ ही पीएमटी क्रम को लगा सकते हैं, बाकी सब जगह एमपीटी क्रम चलता है। जैसे एक एग्जांपल देखो, <coughs> एग्जांपल ये है कि they entered, they entered secretly, secretly in the principal's office, in the principal's office last night, last night और नो एरर।
ए पार्ट, ये हो गया बी, ये हो गया सी और ये हो गया D. They entered secretly in the principal's office last night. अब सीक्रेटली क्या है? एडवर्ब ऑफ मैनर, ठीक है, और प्रिंसिपल का ऑफिस क्या है? एडवर्ब ऑफ प्लेस, और लास्ट नाइट क्या है? एडवर्ब ऑफ टाइम। एक अपने थोड़ा सा चेंज करेंगे यहाँ, इसको हटाकर <clears throat> यहाँ करते हैं, है ना, इसको हटाकर अपने ऑफिस और ऐसे करते हैं। अब देखो एमपीटी क्रम बन रहा है, जबकि यहाँ पर क्या था? एंटर्ड। एंटर्ड के साथ, एंटर के साथ तो पीएमटी क्रम बनना चाहिए, यानी कि पहले प्लेस फिर मैनर फिर टाइम होना चाहिए। तो ये प्लेस, प्रिंसिपल का ऑफिस तो पहले, सीक्रेटली बाद में, <clears throat> यानी कि ये सेंटेंस कुछ इस तरह से होना चाहिए, they entered in the principal's office, in the principal's office secretly last night, इस तरह से होना चाहिए। मतलब प्रिंसिपल का ऑफिस पहले, फिर सीक्रेटली, फिर लास्ट नाइट। तो पहले अपने को प्लेस बताना है, प्रिंसिपल का ऑफिस प्लेस है, फिर सीक्रेटली तरीका बताना है, फिर लास्ट नाइट टाइम को बताना है। तो ये चार वर्ब जो होंगे ना, इनके साथ तो पीएमटी क्रम लगेगा, बाकी सब जगह एमपीटी क्रम लगेगा। तो बच्चों इस बात को भी आप ध्यान में रखें, क्वेश्चन हो सकता है यहाँ से पूछा जा सकता है, हो सकता है ना, अपने तो आइडिया ही लगा सकते हैं, फिर भी जो मेन मेन चीज़ें हैं वो अपने क्लियर कर लेंगे। <clears throat> चलिए अगले कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। अगला कॉन्सेप्ट, अगला कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट है ना बच्चों, याद रखना मोस्टली वाला। मोस्टली <coughs> मोस्टली के ये लिए याद रखना है कि इसका यूज, इसका यूज एवरी से पहले नहीं होगा, एवरी से पहले नहीं होगा, इसका यूज एवरी से पहले नहीं होगा, एवरी से पहले कभी नहीं इसका यूज करना है। तो फिर इसके स्थान पर किसका यूज करेंगे हम? इसके स्थान पर हम ऑलमोस्ट का यूज कर सकते हैं, इसके स्थान पर हम नियरली का यूज कर सकते हैं, लेकिन हम मोस्टली का यूज नहीं कर सकते एवरी से पहले। एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे क्वेश्चन ये है, mostly, mostly every student, mostly every student has a mobile phone, a mobile phone these days, these days और नो एरर। तो ये है सेंटेंस का ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी और D. Mostly every student has a mobile phone these days. तो दोस्तों यहाँ एवरी दिख रहा है ना, तो मोस्टली नहीं दिखना चाहिए। यहाँ पर क्या दिखेगा, ऑलमोस्ट। यहाँ पर हम ऐसे लिखेंगे almost every student has a mobile phone these days. Mostly नहीं आ सकता। तो फिर यार ये मोस्टली आ कहाँ सकता है, मोस्टली आ कहाँ सकता है, ऐसा कौन सा क्वेश्चन हो सकता है? तो ऐसा क्वेश्चन ये हो सकता है, क्वेश्चन वन टू कि he is mostly absent, absent from this class, from this class और नो एरर। तो ये है बच्चों ए पार्ट, ये है सेकंड पार्ट, ये है थर्ड पार्ट और ये है डी। तो he is mostly absent from this class, यहाँ पर मोस्टली का प्रयोग कर सकते हैं हम, क्योंकि यहाँ पर आपको एवरी नहीं दिख रहा, तो एवरी नहीं दिख रहा ना, इसलिए मोस्टली सही है। तो ये सेंटेंस यहाँ पर सही है। <coughs> तो ये तो हुई मोस्टली की बात, लेकिन क्वेश्चन इनफ से भी कई बार पूछा जा सकता है, पूछा जाता है, पूछा जा सकता है। तो इनफ से, इनफ जिसका आपने भली भांति नाम सुना होगा, इनफ जिसका हिंदी अर्थ होता है पर्याप्त। और कभी आपसे ये पूछ ले कि इनफ का सिनोनिम क्या है, तो दोस्तों इनफ का सिनोनिम एडिक्वेट होता है, सफिशिएंट होता है, है ना। एडिक्वेट और सफिशिएंट इसके इनफ के सिनोनिम होता है, और इनफ का हिंदी अर्थ होता है पर्याप्त। लेकिन इससे एरर का क्वेश्चन कैसे पूछता है उसकी बात करते हैं अपने। देखिए यहाँ पर अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इनफ का यूज कैसे होता है, इनफ का क्या कॉन्सेप्ट है। इनफ का हिंदी अर्थ तो होता है पर्याप्त, हिंदी अर्थ क्या होता है, पर्याप्त। और अगर कोई हमसे पूछे कि बताओ भैया इसका सिनोनिम्स क्या है, इसके सिनोनिम्स यानी कि इसके समानार्थी शब्द क्या हैं, तो इसके समानार्थी शब्द हैं एडिक्वेट। एडिक्वेट होता है, सॉरी, एडिक्वेट होता है एक तो, और एक होता है सफिशिएंट। सफिशिएंट और एडिक्वेट इसके सिनोनिम होते हैं। और इसका यूज क्या है, इसका यूज ये है ई एन और ए ई, इस तरह से समझ सकते हो। ई एन का तो अर्थ होता है इनफ प्लस नाउन, और ए ई का अर्थ होता है एडजेक्टिव प्लस इनफ।
ठीक है, एडजेक्टिव प्लस इनफ, यानी कि इनफ का प्रयोग Noun से तो पहले और एडजेक्टिव के बाद होता है। और ये जो एडजेक्टिव होता है ना, ये हमेशा पॉजिटिव डिग्री में होना चाहिए। कौन सी डिग्री में होना चाहिए? पॉजिटिव डिग्री का होना चाहिए। तो एनफ के संबंध में क्या बातें याद रखनी है? एनफ के संबंध में बातें याद रखनी है कि एनफ का हिंदी अर्थ होता है पर्याप्त, इसके सिनोनिम होते हैं एडिक्वेट और सफिशिएंट, और इसका यूज Noun से तो पहले होता है और एडजेक्टिव के बाद होता है। लेकिन जो एडजेक्टिव होता है ना, उसकी डिग्री कौन सी होनी चाहिए? पॉजिटिव डिग्री होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन <coughs> ये है <coughs> कि Geeta is, Geeta is enough strong, enough strong to win this fight. Geeta is enough strong to win this fight और नो एरर। अब ये है सेंटेंस का ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी और ये डी। अब देखो दोस्तों, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एडजेक्टिव है और इनफ का प्रयोग इससे पहले हो रहा है, जबकि ये रूल क्या कह रहा है कि इनफ का प्रयोग एडजेक्टिव के बाद होता है। बस यही मिस्टेक है कि हम इसको इनफ स्ट्रॉन्ग नहीं, स्ट्रॉन्ग इनफ लिखेंगे। कैसे लिखेंगे? स्ट्रॉन्ग इनफ। तो ये स्ट्रॉन्ग इनफ होना चाहिए, इनफ स्ट्रॉन्ग नहीं है। Geeta is strong enough to win this fight. और दूसरा, ये जो स्ट्रॉन्ग है ना, स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, स्ट्रॉन्गेस्ट या स्ट्रॉन्गर नहीं चलेगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग तो पॉजिटिव डिग्री है, स्ट्रॉन्गर और स्ट्रॉन्गेस्ट कंपेरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये तो बात हुई एडजेक्टिव और इनफ की। Noun के साथ कैसे आता है? Noun से पहले आता है। तो जैसे अपन कहते हैं he has, he has enough books, he has enough books in his bag, उसके बैग में पर्याप्त किताबें हैं। तो बुक्स क्या है? Noun है, और एनफ का प्रयोग उससे पहले किया जा सकता है, एनफ का प्रयोग Noun से पहले होता है। तो ये, लेकिन ये डिग्री भी याद रखना, डिग्री का एग्जांपल मैंने अभी नहीं लिखा है यहाँ पर, आप याद रखना ये स्ट्रॉन्ग ही हो सकता है, स्ट्रॉन्गर या स्ट्रॉन्गेस्ट नहीं हो सकता। कंपेरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री इनफ के साथ नहीं आती। एडिक्वेट और सफिशिएंट इसका सिनोनिम होता है, हिंदी अर्थ होता है पर्याप्त। तो ये बात हुई एनफ की, ठीक है। चलिए आगे <clears throat> आगे अगले कॉन्सेप्ट की अपन यहाँ पर बात करते हैं। तो दोस्तों एल वाई वाले शब्द जो होते हैं, एल वाई, ये क्या होते हैं? ये होते हैं adverb of manner, adverb of manner होते हैं, ठीक है। और ये जो एल वाई वाले शब्द होते हैं, एडवर्ब ऑफ मैनर होते हैं, इनसे पहले, इनसे पहले प्रीपोजिशन का यूज नहीं किया जा सकता। किसका यूज? प्रीपोजिशन का यूज नहीं किया जा सकता। प्रीपोजिशन का यूज इनसे पहले नहीं किया जा सकता। कैसे नहीं किया जा सकता, एक एग्जांपल से समझेंगे कि जैसे ये क्वेश्चन है, I want, I want to live with peacefully, with peacefully और नो एरर। अब ये सेंटेंस का ए पार्ट, ये सेंटेंस का बी पार्ट, ये सेंटेंस का सी और ये D. I want to live with peacefully, तो यहाँ पर पीसफुली जो है ना वो एल वाई वाला शब्द है, एडवर्ब ऑफ मैनर है, तो इससे पहले प्रीपोजिशन का यूज नहीं किया जाएगा। तो I want to live peacefully, बस इतना ही होगा, I want to live with peacefully नहीं होगा। जैसे I solved, I solved this problem, I solved this problem <coughs> in carefully, in carefully और नो एरर। तो ये है इसका ए पार्ट, ये है इसका बी पार्ट, ये है सी और ये है डी। तो फिर ये एडवर्ब ऑफ मैनर है और एडवर्ब ऑफ मैनर से पहले प्रीपोजिशन का यूज नहीं किया जा सकता। और ये बात प्रीपोजिशन की हुई है तो एक चीज़ और बता दूं कि मान लो ये क्वेश्चन है कि considering, considering about his qualities, his qualities, he is not a bad boy, he is not a bad boy. तो ये है इस सेंटेंस का ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी पार्ट और ये डी। तो considering about his quality he is not a bad boy. तो यहाँ पर दोस्तों एरर क्या हो सकती है? यहाँ पर एरर ये है कि ये अबाउट का यूज इसके साथ नहीं किया जा सकता। <coughs> क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि कंसिडरिंग खुद ही प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन के साथ इस तरह से दूसरा प्रीपोजिशन हम नहीं लिख सकते। और इस तरह में कंसिडरिंग, रिगार्डिंग, पेंडिंग, ड्यूरिंग, ये कई तरह के प्रीपोजिशन होते हैं जिनके साथ आप अदर प्रीपोजिशन को नहीं लगा सकते। कंसिडरिंग, रिगार्डिंग, पेंडिंग, ड्यूरिंग, अक्सर इनके साथ ऐसा कुछ आ जाता है, तो आप ध्यान रखें इनके साथ ये प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं किया जाएगा। चलिए अगला कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट आपको याद ये रखना है कि अगर किसी सेंटेंस में kind of, type of, kind of, type of, sort of दे रखा हो और इसके बाद यहाँ पर कोई Noun दे रखी हो तो इस Noun से पहले नो आर्टिकल, नो आर्टिकल, किसी भी आर्टिकल का यूज नहीं करना आपको। क्या? Kind of, type of, sort of, और उसके बाद Noun दे रखी है तो इस Noun से पहले आपको कोई आर्टिकल नहीं लगाना। कैसे? जैसे ये सेंटेंस है कि I don't like, I don't like this type of, this type of a book. मान लो ये सेंटेंस है, I don't like this type of a book, और ये है सेंटेंस का बी पार्ट और ये है सेंटेंस का सी पार्ट और डी। तो देख लो टाइप ऑफ आ रहा है, इसके बाद बुक Noun है तो इससे पहले आर्टिकल का यूज नहीं होगा। तो ये सीधा ही बनेगा I don't like this type of book. ऐसे नहीं लिखेंगे कि I don't like this type of a book, ये यहाँ पर गलत है। और आर्टिकल की ही दूसरी बात ये है कि आर्टिकल खुद ही एडजेक्टिव होते हैं, तो आर्टिकल किसी एडजेक्टिव की विशेषता बताने के लिए नहीं आते कभी भी। आर्टिकल लगाना है तो उसके बाद Noun होनी चाहिए, बिना Noun के आर्टिकल नहीं आएगा। जैसे देखिए एक एग्जांपल कि she claims, she claims that she is an intelligent, she claims that she is an intelligent, और ये नो एरर। तो ये है सेंटेंस का ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी और ये है D. She claims that she is an intelligent, वह दावा करती है कि वह इंटेलिजेंट है। तो देखो बच्चों यहाँ पर एन का प्रयोग नहीं होगा, आर्टिकल का प्रयोग नहीं होगा। हालाँकि इंटेलिजेंट वोवल की साउंड देता है तो इसके साथ आर्टिकल एन आना चाहिए, लेकिन ये खुद एडजेक्टिव है और आर्टिकल भी एडजेक्टिव होते हैं और ये बिना Noun के नहीं होते। हाँ, अगर यहाँ पर ऐसे लिखा होता है इंटेलिजेंट गर्ल, अगर यहाँ पर कोई Noun होती तब तो आर्टिकल एन का यूज़ कर सकते थे। फिलहाल यहाँ पर आर्टिकल का यूज़ नहीं किया जाएगा। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। <clears throat> और एक चीज़ और याद रखनी है कि ये जो दैट होता है, that, that relative pronoun में होता है, दैट से पहले प्रीपोजिशन नहीं आना चाहिए। No preposition, no preposition, that से पहले कोई प्रीपोजिशन नहीं आना चाहिए, ये बात याद रखनी है। इसका क्वेश्चन एक ऐसा आया हुआ है SSC एग्जाम में कि the medicine of The medicine of that alcohol, alcohol is a component, component should not be given, should not be given to the children, to the children. <clears throat> ऐसी दवाइयाँ जिनमें अल्कोहल हो बच्चों को नहीं देनी चाहिए। तो यहाँ पर देखो दैट से पहले प्रीपोजिशन का यूज नहीं होगा, दैट से पहले प्रीपोजिशन का प्रयोग हमें <clears throat> नहीं करना है। चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट की बात करते हैं। अगला कंसेप्ट जो है ना वो दैट से रिलेटेड ही है। दैट रिलेटिव प्रोनाउन में इंपॉर्टेंट प्रोनाउन माना जाता है कि दैट का यूज कहाँ कहाँ होता है। अगर देखो पहला कॉन्सेप्ट तो ये है कि अगर किसी सेंटेंस में the same, the little, the little, the same या द ओनली आ जाए तो फिर ऐसे सेंटेंस में हमें किसका यूज करना है, दैट का यूज करना है। एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल ये है कि जैसे you are, you are the same boy, same boy who has, who has stolen my books, who has stolen my books. तुम सेम वही लड़के हो जो मेरी किताबें चुरा चुके हो। तो यहाँ पर the same की वजह से हम हु का यूज़ नहीं करेंगे, यहाँ पर हम किसका यूज़ करेंगे, दैट का। इसी तरह एक क्वेश्चन ये है कि मैन, एसएससी परीक्षा में पूछा गया ये क्वेश्चन बच्चों कि man is the only animal, the only animal, man is the only animal which can think, which can think. मनुष्य एकमात्र ऐसा पशु है जो सोच भी सकता है। तो यहाँ पर द ओनली की वजह से हम विच का यूज नहीं करेंगे, हम यहाँ पर किसका यूज करेंगे, दैट का। Man is the only animal that can think, मनुष्य एकमात्र ऐसा पशु है जो सोच भी सकता है। तो इसी तरह द लिटिल आ जाए, द सेम आ जाए, द ओनली आ जाए, इन सब के साथ अपने को दैट का यूज़ करना है और दैट से पहले प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं करना है। दैट, दैट के साथ सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ किया जाता है, इस बात का भी ध्यान रखना है। दैट का एक रूल और भी है। <coughs> दैट का ये रूल भी ये है, बी रूल की बात करूंगा यहाँ पर, अगर किसी सेंटेंस की शुरुआत हु से हो जाए या व्हाट से हो जाए या सेंटेंस की शुरुआत विच से हो जाए और लास्ट में क्वेश्चन मार्क है, मतलब ये इंटेरोगेटिव प्रोनाउन हो, तो यहाँ पर बीच में अगर किसी प्रोनाउन की जरूरत पड़ती है ना तो फिर वो दैट हो सकता है, कोई और नहीं। कौन हो सकता है? दैट हो सकता है, कोई और नहीं। तो एग्जाम्पल यहाँ पर देखेंगे अपने। <clears throat> जैसे अपन बोलेंगे कि who am I, who am I who scold you, who scold you, who am I who scold you. मान लो ये क्वेश्चन है तो हु से सेंटेंस की शुरुआत हो रही है और लास्ट में क्वेश्चन मार्क है, तो बीच में क्या आएगा, बीच में आएगा दैट। इसके अलावा और कोई रिलेटिव प्रोनाउन यहाँ नहीं आ सकता है। तो दैट की ये बात भी आपको याद रखनी है, दैट से भी क्वेश्चन <coughs> पूछा जा सकता है। अब मैं आपको कुछ बातें प्रीपोजिशन की बताने जा रहा हूँ। प्रीपोजिशन में जो क्वेश्चन आता है ना, वो ज़्यादातर फिक्स प्रीपोजिशन से पूछा जाता है। कहाँ से पूछा जाता है? Fix preposition. फिक्स प्रीपोजिशन का अपने को ध्यान रखना है। हालांकि इसकी एक लगभग सौ फिक्स प्रीपोजिशन मैंने, जो बच्चे पढ़ते हैं मुझसे क्लास में लिखवा रखे हैं मैंने सौ प्रीपोजिशन। तो अब ये सौ प्रीपोजिशन तो यहाँ फिक्स प्रीपोजिशन जहाँ से जो संभावित हैं, जहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, अक्सर पूछा भी जाता है, पहले भी कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। तो मैंने एक लिस्ट बना रखी है सौ फिक्स प्रीपोजिशन की। तो बच्चों मैं वो अगर सौ प्रीपोजिशन यहाँ बताने लग गया फिक्स, तो फिर तो समय बहुत ज़्यादा लगेगा ना, फिर हमारा वो जो कम समय वाली रिवीजन की क्लास है वो नहीं बनेगी। तो इसलिए जिन बच्चों को भी ये सौ क्वेश्चन वाला जो मैटर है वो चाहिए तो वो कमेंट करना, तो और अपना कोई नंबर बता देना, उस पर मैं आपको सेंड कर दूंगा वो, है ना। या फिर हाँ वही हो सकता है, और तो कोई चारा है नहीं। सौ क्वेश्चन की एक सौ फिक्स प्रीपोजिशन की एक शीट है, मैं आपके साथ वो शेयर कर लूँगा, कैसे भी कर लूँगा। आप कमेंट करके बता दीजिए कि किस माध्यम से आपको वो शेयर करनी है, वो मैं शेयर कर दूंगा। लेकिन उसमें से भी कुछ फिक्स प्रीपोजिशन जो है वो जो सौ हैं उसमें से भी कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वहाँ उन तीन चार की मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ। वो कौन से हैं? <clears throat> जैसे अपने को पता है कि एक वर्ड होता है एग्री। एग्री का अर्थ होता है सहमत होना। इसके साथ दो प्रीपोजिशन होते हैं, एक तो विथ होता है और एक होता है टू। और विथ कब होता है, टू कब होता है? विथ तो होता है पर्सन के साथ और टू होता है थिंग के साथ। जैसे एग्जाम्पल ये है कि I am, I am agree with you, I am agree with you, मैं आपसे सहमत हूँ। तो you person था इसलिए हमने विथ का प्रयोग किया। और अगर मैं ऐसे लिख दूं कि I am agree at your proposal, your proposal, मैं आपके प्रस्ताव से सहमत हूं, तो यहां पर बच्चों एट का प्रयोग होगा। इसी तरह एंग्री के साथ भी क्या आता है, एंग्री के साथ आता है विथ और एट। एंग्री के साथ क्या आता है, विथ और एट। यहां पर टू आएगा, सॉरी यहां पर आएगा I am agree to your proposal, और एट एंग्री के साथ आता है, एनओए के साथ आता है। इसमें तो एक ये याद रखना है। <clears throat> और दूसरी बात कि अक्सर एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि hard work, hard work is key to success, key to success, परिश्रम सफलता की कुंजी है। तो की जो वर्ड है ना, इसके साथ टू, यहाँ तो ये की, की टू ही सही है, hard work is key to success ये सही है, लेकिन की के साथ दो प्रीपोजिशन यूज होते हैं। की के साथ टू का यूज भी होता है और की के साथ ऑफ का भी यूज होता है। जैसे ऑफ का कब होता है, जैसे अपन ऐसे बोलेंगे this is key of door, यह दरवाजे की चाबी है, तब अपन ऑफ का प्रयोग करेंगे। और इसका मतलब वास्तव में चाबी की बात कर रहे हैं जब तो अपने ऑफ की बात करेंगे, और अगर अपने ऐसे कहते हैं कि परिश्रम सफलता का मार्ग है, माध्यम है, तो वहां पर अपन टू का प्रयोग करते हैं। <coughs> इसी तरह एक वर्ड होता है मेड, मेड के साथ मेड इन भी होता है, मेड ऑफ भी होता है, मेड बाय भी होता है और मेड फ्रॉम भी होता है। मेड इन कब होता है? मेड इन होता है प्लेस के लिए, मेड ऑफ होता है, ऑफ होता है थिंग के लिए, और ये होता है पर्सन के लिए, और ये होता है किसी चीज़ के मिक्सचर के लिए, है ना, या किसी चीज़ की ओरिजिन के लिए, ओरिजिन और मिक्सचर के लिए। तो मेड इन कब होगा? प्लेस। जैसे मैं कह दूं कि मेरा मोबाइल इंडिया का बना है, तब मैं क्या बोलूँगा? My phone is, my phone is made in India, क्योंकि मैं प्लेस की बात कर रहा हूँ। और मैं कहता हूँ कि मेरी अंगूठी सोने की बनी है, तब मैं क्या बोलूँगा? My ring is made of the gold. और अगर पर्सन की बात होगी, मेरी अंगूठी सुनार की बनाई हुई है, गोल्ड स्मिथ बोलते हैं इसको, तो फिर मैं क्या बोलूँगा? My ring is made by goldsmith. और ये जो फ्रॉम है, ये किसी चीज़, बहुत सारी चीज़ें मिलाकर एक चीज़ बनाना या कोई चीज़ किसी चीज़ से उत्पन्न होना, उसके लिए फ्रॉम का प्रयोग किया जाता है। <coughs> जैसे <coughs> अपने कहते हैं चीज़ यानी कि paneer, C H double E S E, cheese made from milk, या फिर अपने कहते हैं आई, या फिर अपने ऐसे बोलते हैं this tea is made from milk, sugar, water वगैरह वगैरह, टी लीव्स, ऐसे कह के अपने फ्रॉम का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसी तरह अवेल जो होता है, एक वर्ड होता है अवेल। अवेल का अर्थ होता है फायदा उठाना। इसके साथ फिक्स प्रीपोजिशन ऑफ होता है, लेकिन इन दोनों के बीच में यहाँ पर कोई रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होना चाहिए, कोई रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होना चाहिए, मतलब my self, him self, her self, इस तरह का कोई रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन इन दोनों के बीच में होना चाहिए। अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूँ ना, तो मैं ऐसे कहूँगा कि I availed, I availed myself, I availed myself of this opportunity, of this opportunity, मैंने स्वयं इस अवसर का फायदा उठाया। तो अवेल्ड के साथ फिक्स प्रीपोजिशन ऑफ है, लेकिन बीच में कोई रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होना चाहिए। ये तो बात हुई दोस्तों अवेल की। ऐसे ही कुछ और फिक्स प्रीपोजिशन है, उनकी भी बात मैं बता देता हूँ। जैसे एक होता है अबाइड। अबाइड के साथ फिक्स प्रीपोजिशन बाय आना चाहिए। अबाइड के साथ क्या आना चाहिए? बाय। और एक होता है क्योर। क्योर के साथ फिक्स प्रीपोजिशन ऑफ आना चाहिए। जैसे अपने बोलते हैं कि there is no cure of COVID nineteen, तो क्योर के साथ ऑफ, लेकिन केयर के साथ, केयर के साथ क्या होगा? फॉर होगा। इसी तरह accede, A double C E D, इसका अर्थ होता है सहमत होना। Accede to, my teacher acceded to my answer, मेरा टीचर मेरे आंसर से सहमत हुआ, तो इसके साथ टू का प्रयोग किया जाता है। इसी तरह एशेम्ड वर्ड होता है, एशेम्ड, एशेम्ड के साथ ऑफ, शर्मिंदा होना, एशेम्ड के साथ ऑफ आता है। <coughs> इसी तरह, अ, सरप्राइज्ड एट होता है, सेटिस्फाइड के साथ विथ होता है, और ब्लाइंड, ब्लाइंड के साथ तीन प्रीपोजिशन आते हैं। ब्लाइंड के साथ तीन प्रीपोजिशन आते हैं। ब्लाइंड इन भी होता है, ब्लाइंड ऑफ भी होता है और ब्लाइंड टू भी होता है। ब्लाइंड इन तो होता है एक आंख से अंधा, ब्लाइंड टू ऑफ होता है दो आंख से अंधा, और ब्लाइंड टू होता है अपने दोष नहीं देखता है। जो बंदा अपने दोष नहीं देखता है, जिसको अपनी गलतियां पता नहीं है, वो ब्लाइंड टू है। जिसे अपने कहते हैं you should not blind to your own faults, तुम्हें अपने दोषों से, दोषों के प्रति अंधा नहीं होना चाहिए। Milton was blind of both eyes, Milton दोनों आंखों से अंधे थे, और एक आंख के लिए अपन ब्लाइंड इन का भी प्रयोग कर सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट हो सकता है दोस्तों boast, B O A S T. Boast के साथ फिक्स प्रीपोजिशन होता है ऑफ, और इसका अर्थ होता है शेखी मारना, तारीफ करना, अपनी तारीफ करना। He always boast of his new car, वह हमेशा अपनी नई कार की तारीफ करता है। तो यहाँ पर ऑफ का प्रयोग भी अपन इस तरह से कर सकते हैं। <clears throat> इसी तरह, अ, कैपेबल ऑफ भी होता है, कैपेबल ऑफ, कैपेबल ऑफ का भी प्रयोग कर सकते हैं। कुल मिलाकर इस तरह से ये फिक्स प्रीपोजिशन से संबंधित बातें आपको याद रखनी है। इसी तरह की, जैसे मैंने यहाँ पर ये वर्ड लिखे ना, इसी तरह की मैंने लगभग सौ ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट की एक लिस्ट बना रखी है। आप कमेंट करेंगे, आप अपना कोई भी नंबर बताएंगे, आप कोई भी सोर्स बताएंगे, उसके माध्यम से मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा <clears throat> ये शीट। अब कुछ और लास्ट में कुछ और इम्पोर्टेंट बात अपने करते हैं, वो ये कि एक कंजक्शन होता है, कंजक्शन लिस्ट, जिसका हिंदी अर्थ होता है कहीं ऐसा ना हो कि, कहीं ऐसा ना हो कि, ये एक कंजक्शन होता है।
और इसके बाद मॉडल आता है हमेशा शुड। मॉडल कौन सा आता है? शुड। लेकिन याद रखना कि ये एक नेगेटिव वर्ड है, इसके बाद कोई नेगेटिव वर्ड नहीं आना चाहिए, इसके बाद <coughs> कोई नेगेटिव वर्ड नहीं आना चाहिए, कोई नेगेटिव वर्ड नहीं आना चाहिए, इसके बाद कोई नेगेटिव वर्ड नहीं आना चाहिए। इस बात का आपको ध्यान रखना है। एक एग्जाम्पल से इसको हम समझने की कोशिश करते हैं कि वर्क हार्ड, कड़ी मेहनत करो, वर्क हार्ड, कड़ी मेहनत करो, लिस्ट कहीं ऐसा ना हो कि you should not, you should not fail, you should not fail in this exam, in this exam. कड़ी मेहनत करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम इस एग्जाम में फेल हो जाओ। मान लो ये सेंटेंस का ए पार्ट है और ये सेंटेंस का बी पार्ट है, ये सेंटेंस का सी पार्ट है और यहाँ पर है नो एरर। तो बच्चों यहाँ पर लिस्ट के साथ शुड आता है, ये बात तो ठीक है, लेकिन नेगेटिव वर्ड नहीं आना चाहिए, ये सेंटेंस में एरर है। <clears throat> इसी तरह एक होता है सो that, एक होता है सो that, है ना, एक होता है सो that और एक होता है in order that, in order that. So that और इन ऑर्डर that का एक हिंदी अर्थ होता है ताकि। क्या अर्थ होता है? ताकि। इनसे पहले अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की first form plus S E S होगा तो, तो अपने इसके बाद किसका यूज करेंगे? मे का। और अगर इनसे पहले वर्ब की सेकंड फॉर्म होगी तो अपन किसका प्रयोग करेंगे? माइट का। ये चीज ध्यान रखनी है। तो यहाँ अपने एक एग्जाम्पल से इसको देखते हैं। <clears throat> जैसे we eat food, we eat food so that, so that we can live, we can live, और यहाँ पर है नो एरर। तो ये है सेंटेंस का ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी और ये D. We eat food so that we can live. तो यहाँ पर देखिए सो that और सो that से पहले आ रही है फर्स्ट फॉर्म, तो यहाँ पर कैन का प्रयोग नहीं किया जाएगा, यहाँ पर प्रयोग होगा मे का। इसी तरह मान लो ऐसे होता कि we worked hard, we worked hard so that, so that we may get a government job, a government job. तो यहाँ पर सो that से पहले क्या आ रहा है, सेकंड फॉर्म, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, माइट। तो यहाँ पर माइट का यूज होना चाहिए दोस्तों। इस तरह से ये लिस्ट और ये सो that का फंडा अपने को याद रखना है। एक सिंस का फंडा और बता देता हूं मैं आपको लास्ट। सिंस, सिंस से संबंधित भी हमसे प्रश्न पूछे जाते हैं। सिंस जिसका अर्थ होता है जब से, इससे पहले हैज या हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है और इसके बाद सेकंड फॉर्म आती है। कैसे? जैसे ये प्रश्न है कि he has not, he has not written me, written me any letter, he has not written me any letter since he went America, since he went America. ठीक है, तो यहाँ पर देखो सिंस आ रहा है, सिंस से पहले हैज प्लस थर्ड फॉर्म और सिंस के बाद क्या आना चाहिए, वेंट सेकंड फॉर्म है। तो ये सेंटेंस सही है, इसमें या तो इस तरफ एरर पूछ लेगा <coughs> या फिर उस तरफ पूछ लेगा, कैसे भी पूछा जा सकता है। एक सिंस का और कंसेप्ट है ये कि it was से अगर कोई सेंटेंस शुरुआत हो रहा है और प्लस यहाँ पर टाइम एक्सप्रेसिंग वर्ड दे रखा है, टाइम एक्सप्रेसिंग वर्ड दे रखा है और यहाँ पर अगो है और उसके साथ सिंस पड़ा है ना, तो ये सिंस गलत है। सिंस के स्थान पर किसका यूज होना चाहिए, दैट का यूज होना चाहिए। ये एक रूल है दोस्तों, ठीक है। It was plus time expressing word है तो उसके बाद अगो, अगो है तो अगो के बाद सिंस दे रखा है ना, तो वो गलत है, उसके बाद दैट आना चाहिए। जैसे ये क्वेश्चन है, it was two years, it was two years ago since he met me, he met me और नो एरर। अब ये है सेंटेंस का ए पार्ट और ये सेंटेंस का बी पार्ट, ये सेंटेंस का सी और D. It was two years ago, तो अगो के साथ यहाँ पर सिंस का यूज नहीं होगा, यहाँ पर किसका यूज होगा, दैट का यूज होगा। अगो के साथ किसका यूज होगा दोस्तों, अगो के साथ सिंस का यूज नहीं होगा, अगो के साथ दैट का यूज होगा। एक टेंस से संबंधित और बात देख लेते हैं कि अगर किसी भी सेंटेंस में बाय या टिल है, बाय या टिल है प्लस फ्यूचर का कोई टाइम दे रखा है, फ्यूचर का कोई टाइम दे रखा है, तो फिर ऐसे सेंटेंस में अपने को will have, विल हैव या शैल हैव, विल हैव या शैल हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी कि फ्यूचर परफेक्ट टेंस का यूज करना है। जैसे एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल क्या है कि he space return, he return my book, my book till next Sunday, till next Sunday. तो यहाँ पर टिल के बाद फ्यूचर का अगर समय है तो हम फ्यूचर परफेक्ट टेंस का यूज करेंगे, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, he will have, he will have returned, he will have returned my book. तो will have plus <coughs> third form का प्रयोग यहाँ पर किया जाएगा। एक टेंस का दूसरा रूल ये है कि अगर सेंटेंस में एक तरफ विल हैव या शैल हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो बिफोर आफ्टर है तो अगले पार्ट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस ई एस का यूज किया जाएगा। ये दूसरा रूल है। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं कैसे, कि एग्जाम्पल ये है कि she will have, she will have taken tea, she will have taken tea before her school bus, her school bus arrives, arrives. तो देखो यहाँ पर विल हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म और इधर क्या आ रहा है, अराइव्स, बीच में आ रहा है बिफोर। तो ये रूल, ये रूल, ये दोनों याद अपने को रखने हैं कि will have, shall have plus third form है तो अगले पार्ट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस ई एस का यूज किया जाएगा। <clears throat> एक देखो, एक रूल ये है कि it is time, it is time या it is high time, it is time या इट इज हाई टाइम के बाद अपने को वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज करना चाहिए। कैसे करना चाहिए, जैसे एग्जांपल है, जैसे एग्जांपल है it is high time, it is high time you start your new business, your new business. तो यहाँ पर दोस्तों स्टार्ट नहीं होगा, क्या होगा, स्टार्टेड, क्योंकि इट इज हाई टाइम के बाद अपने को सेकंड फॉर्म का यूज करना है। इट इज टाइम हो या इट इज हाई टाइम के बाद अपने को सेकंड फॉर्म का यूज करना है। एक रूल और देख लो लास्ट, वो ये कि अगर किसी सेंटेंस में बीइंग है और बीइंग के साथ लिखा है a hot day, ए हॉट डे या ए कोल्ड डे या हॉलीडे या रेनी डे, हॉलीडे या rainy day, holiday, rainy day या कुछ भी बीइंग, तो इस बीइंग से पहले अपने को इट का यूज करना है। जैसे अगर मान लो ऐसे लिखते हैं कि being a hot day I skip my work, I skip my work, तो यहाँ पर इससे पहले क्या आना चाहिए, इट। कई बार बीइंग के बाद भी आता है, इधर भी आता है। तो दोस्तों ये <clears throat> एक्टिव पैसिव और नरेशन को छोड़कर मैंने सारे टॉपिक यहाँ पर टच करने की पूरी कोशिश की है, फिर भी हो सकता है कोई रह जाए। और एक्टिव पैसिव नरेशन का मेरे यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, आप वहाँ से देख लीजिएगा। और पूरी तैयारी करें जोश और जुनून के साथ। और वीडियो अच्छा लगे दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो अगली क्लास में एक और बनाऊंगा जहां पर सिर्फ वोकेब से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, synonym, antonyms, idioms, one word के। ओके, नमस्कार, बेस्ट ऑफ लक।